अपसे हैं आप सब वेलकूम बैक टो माइ चनल मैं हूँ शगुफता और आज आपको बताने वाली हूं बीन वैक्स के बारे में बीन वैक्स भी मार्केट में बहुत चलती है इस तरह की होती है दाने दाने वाली होती है मैं आपको दिखा देती हूं इस तरह की दाने ऐता हैं इसके अंदर दिख रहे आपको इसतरह होती है। proteg sex यह जाधु तर फेस पर यूज होती है आईब्रोगS वो गयरा पनाने में सैपलोक कर में अपलंड अपश्ड पर आपक क्लिक की यूज्स कर सकते हो इसको इसका ही आज मैं बताने वाली हो कि हम किस तरह यूज करते हैं अच्छा ये आपको कहीं भी मिल जाती है किसी भी मार्केट में मिल जाएगी मगर एक चीज का ध्यान रखना आप जो लोग ये समान पालर का बेशते हैं सिर्फ उनी लोगों से आपको ये वीन वेक्स खरीदनी ह अब पहले ही आज क्यादती हूं जो लोग नए है मेरे चैनल पर वो सब्सक्राइब जरूर करना लाइक जरूर करना हो जितने भी मेरे सब्सक्राइब मेरे चैनल आप लोगों के वीडियो बनाना मुझे बहुत अच्छा लगता है मैं इसलिए आपके लिए हर कोशन की कभी तो वीडियो लेकर आ जाती हूं या फिर आपके कमेंट्स के जवाब जरूर देती हूं अभी तक कोई सब्सक्राइब मेरा ऐसा नहीं होगा जिसको मै और आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो हम उसे कोशन करो मैं आंसर ज़रूर करूंगी और कुछ इस वीडियो में प्याम जबर आंसर करूंगी इस चीज़ का तो लाइक करना शेयर करना कमेंट्स करना बैल आइकन को जरूर दबाना सब्सक्राइब करना मत भूलना देख ऑटमाटिक एंटर में यही फायदा होता है बस जा था जारवज थास्तमर का ये फायदा होता का में इसाइड पलऑने motivation करो कहते दो आपको हें मताना है अपर निजांच करते हैं को हम करते हैं सेम वही प्रोसीजर रहे हैं जिस तरह करते हैं उसी तरह करना है हमें ठीक है अब मैं टूथपिक ले लूँगी बगाना स्टार्ट कर रही हूं जो हमें शेप चाहिए हो शेप पे हम लगा लेंगे वैक्स प्रोपर शेप आप नहीं दे पाते धाग आपको यूज़ करना ही बढ़ता है अब एक्स्ट्रा है मुझे लगाएंगे जादे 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 प्रेस करेंगे इसको और जहां पर आपने एंड कराएं वहीं से आप स्टार्ट करोगी हटानी हो गया दिख रहा है आपको अभी यहां पर क्लियर नहीं हुआ है न छोटे-छोटे पैस लगाने और वहीं पर आपको लाइन क्लियर करनी है जहां से आप प्रेस करना है और रिमूव कर देना है ठीक है कि फ्रंट पर मुझे इसी तरह लगानी है सबसे पहले आप जाधा कॉंटिटी उपपर की तरफ रखोगे और फिर नीचे की तरफ लेकिया होगे एक्स्ट्रा कहीं लगा नहीं होना चाहिए अगर कहीं एक्स्ट्रा लग गई है तो वहीं से हेर निकल जाएगा आपका फ्रेड आपको फिर भी लगानी ही पड़ेगी लगारें सबसे पहले साइकेंड साइड जो छोटे-छोटे यह रहे वह आपको थ्रेड से ही रिमूव करने होंगे परनी आइब्रोज और शेप लगानी है अच्छे से जिस तरह में शेप देनी है कस्ट्रमर को उसी तरह किसे शेप आपको बना कर प्रॉप पर और फिर आपको यह वैक्स लगानी है आप देख सकते हो कितने ज्यादा निकली है इसकी नगर लूज है तो नीचे से आप टाइट करवा सकते हो और फिर जो नीचे का एरिया होता है उस पर अच्छे से यह वैक्स लगा सकते हो जो छोटे-चोटे हैर रह जाते हैं उसको रिमूव करने के लिए इक्स्ट्रा बार टाजाएंगे उसको हम करेंगे धागे से क्लीन तो चोटी-चोटी हैर है तो उसको अपको धागे से हटाना पड़ेगा अप एक वीडियो पे मज़ आये करो आपको दिखाते हैं के वैक्स से एक ही बार में आ जाता है इसा कुछ नहीं है बुबर्डद में बहुत बारिकी से काम करने पड़ते हैं और मैंने आपको दिखा दिया है कि लोग कैसे करते हैं वेक्स आइब्रोज त्रेड आपको ज़रूर लगानी पड़ेगी जो एक्स्ट्रे है रहे हम उसको छोटी छोटी जो बादिक है जो नहीं आते दागे में उसको हम त्रेड से ही रिमूव करेंगे अच्छी फिनिश देने के लिए आपको थ्रेड यूज जरूर करना पड़ता है देख सकते हैं अब मुझे क्लिया करनी है शेप देनी है तो मैं उसी तरह से दागा को गुमाऊ होंगी बज़े छोटे-छोटे हैर होते हैं वह अच्छे से रिमूव हो जाते हैं जिनको पेंट जादा होता है उनके लिए वैक्स बहरता है देख सकते हैं आप यह मैंने वैक्स और थ्रेड दोनों से करी है वैक्स है किस तरह करनी है वह भी मैं आपको बता दिया और थ्रेड समय किस तरह शेप देनी है वह मैं आपको दिखा दिया है ठीक है उसके बाद हम लगा देंगे इस्टेंजन दोनों आइस ब्रोज पर शेख झाल यह मैं आपको देखा रगा जो झाले झाले और रट रगा यह मैं आपको ब्रोज घ्रेज पर दोनों दोनों आपको दोनों